इस समय वर्ल्ल मीडिया में दो ही नाम सुन्ने को मिल रहे हैं पहला रिशी सुनक और दूसरा है लिस्टरस अब कौन है रिशी सुनक और कौन है लिस्टरस क्या हुआ यूके के इलेक्शन्स में कैसे जीत गई लिस्टरस और कैसे हार गई रिशी सुनक आए देखते हैं रिश इनका पूरा नाम है Mary Elizabeth Trust इनका जन्म हुआता 26 जुलाई 1975 ऑक्सवर्ड युनाइटिट किंग्डम में ट्रस की एज है 47 रिशी सुनक ब्रिटिश पॉलिटिशन है और कंसर्वेटिव पार्टी के मेंबर है ये भी ब्रिटिश पॉलिटिशन है और कंसर्वेटिव पार्टी की मेंबर है इलेक्शन लणने से पहले रिशी सुनक थे वित मंतरी UK के इलेक्शन लणने से पहले Liz Trust थी UK की विदेश मंतरी रिशे सुनक अक्टूबर 2014 में बने थे कंजर्वेटिव पार्टी के मेंबर ओफ पारलेमेंट ट्रस ने जोईन की थी कंजर्वेटिव पार्टी 1996 में आई अब बात करते हैं UK में elections कैसे होते हैं जैसे भारत में हर पास साल में चुनाओ होते हैं जैसे भारत में दो बड़ी पाटियां हैं भारती जंदपाटी और कॉंगरिस भारत में भी दो बड़ी पाटियां हैं कंसर्वेटिव पाटी और लेबर पाटी भारत में जिस तरह लोगसावा सांसत का चुनाओ होता है उसी तरह ब्रिटेन में लोग House of Commons के लिए अपने सांसत का चुनाओ करते हैं House of Commons मतलब ब्रिटेन की Parliament ब्रिटेन में कुल 600 संसदिये शेत्र हैं इन में से 533 इंग्लैंड में है 69 स्कॉटलैंड में है 40 Wales में है 18 Northern Ireland में है ब्रिटेन में भी 18 साल के उपर के वे लोग जिनोंने अपना नाम मत दाता सूची में रजिस्टर कराया है वे लोग वोट डाल सकते हैं 16 साल की I.U के बाद रजिस्टेशन कराया जा सकता है लेकिन वोट देने का अधिकार 18 साल की उम्र के बाद ही मिलता है इसके लिए ब्रिटेन का नागरिक होना जरूरी है Commonwealth देशों और Ireland के वह लोग जो ब्रिटेन में रहते हैं वो भी वोट दे सकते हैं जो चुनाओ लिस्ट्रस और रिशी सुनक के बीच हुआ वो चुनाओ अलग है कैसे आए समझते हैं आज से तीन सल पहले ब्रिटेन को एक नया परदानमंत्री मिला था जिनका नाम था Boris Johnson Boris Johnson Conservative Party के थे और इनकी पार्टी जीती थी 358 सीटे लेकिन ऐसा क्या हुआ था कि Boris Johnson को इस्तिफा देना पड़ा UK में बिरोजगारी और महिंगाई ने लोगों का दम फुला दिया एक स्टडी के अनुसार पता चला कि ब्रिटेन में 10 में से 7 लोग ये चाते थे कि Boris Johnson अपना इस्तिफा दे Boris Johnson ने करोना में लगे प्रती बंदों का उलंगन करते हुए प्रदानमंत्री निवास में डिनर और और इसी कारण Boris Johnson ऐसे पहले प्रतानमंत्री थे जिन पर 50 पॉन का जुर्माना लगाया गया ऐसी ही कुछ कारणों की वज़े से Boris Johnson ने इस्तिफा दिया ब्रिटेन में जब बीच कारेकाल में ही PM को पद छोड़ना पड़े तो चुनाओ कैसे होते हैं इस चुनाओ में अपकी बार ब्रिटेन की जनता वोट नहीं डाल रही थी बलकि वहां की संसद में जिस पार्टी के पास सबसे ज़्यादा संसद है वे अपने संसदिये दल का नेता चुन रही थी कंसर्वेटिव पार्टी के पास सबसे ज़्यादा संसद थे तो ऐसे में पार्टी अपना प्रमुक और देश का प्रधान मंत्री दो नहीं चुनने जा रही थी ब्रिटेन में कंजर्वेटिव पार्टी के दो ही नेता एक दूसरे पर ही अमलावर थे पूर्वुवित मंतरी रिशी सुनक और विदेश मंतरी लिस्टरस आमने सामने थी बिटेन में ये चुनाव अलग तरीके से हुए थे बीच काररेकाल में ही PM को पत छोड़ना पड़े तो ऐसी स्थिती में PM कैंडिडेट तै करने के लिए पार्टी के भीतर ही वोटी होती है पार्टी के लोग वोट देकर PM को चुनते हैं ये प्रग्रिक्रिया दो चरणों में होती है पहले चरण में पार्टी के सांसत वोट देते हैं उसके बाद जब अंत में दो candidate बचते हैं जिनें सबसे ज़्यादा vote मिलते हैं अब इन दो candidate के बीच जिसे ज़्यादा vote मिलते हैं वो उमीदवार PM बनता है और इस चुनाव में registered कारे करता हुन्हें vote डाले और रिशी सुनक को मिले 60399 votes और list trust को मिले 81326 votes और list trust बन गई Britain की न यू सो मुझ पर वाचिंग इस वीडियो